जब आप नॉर्मल शूट लेते हो तो आपका पैर आता है पीछे से कुछ इस तरीके से। जब आप आउटर लेते हो तब आपका पैर आता है यहाँ से बाहर से, और जब आप इनर कर्व लेते हो तो आपका पैर यहाँ से आता है इस तरीके से। देख रहे हो आप, अंदर से पैर आएगा और आपका स्पिन बनेगा।
गाइस इस शॉट को आप ध्यान से देखो, बॉल की इस टाइम पोजीशन देखो और देखना बॉल कहाँ जाके हिट करेगी। बॉल हिट करेगी जाके इसको बार पे आप देखो।
ये जो डिस्टेंस है ये आया है कर्व की वजह से, और ये कर्व कैसे मैच में मारना है और कैसे आप फ्री किक्स में यूज कर सकते हो ये मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा गाइस। यही टेक्निक मैं आपको आज सिखाने वाला हूं। तो गाइस इससे पहले एक और शॉट आप देख लो, इसमें बॉल की पोजीशन देखो कहाँ है, बॉल शुरुआत कहाँ कर रही है और ये एंड देखना आप कहाँ करेगी। ये एंड करेगी गोल के एकदम सेंटर के आसपास।
Hello guys, welcome to another video. तो जैसा कि आप लोग बहुत दिन से रिक्वेस्ट कर रहे थे इनर कर्व और आउटर कर्व की वीडियो बनाने के लिए, तो गाइस आज मैं आपको बताऊंगा इनर कर्व के बारे में कि बॉल को आप साइड मूव कैसे कर सकते हो, यानी कि इनर कर्व कैसे कर सकते हो। तो गाइस इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या गलतियां नहीं करनी और किस, अ, मतलब स्टेप बाय स्टेप आपको कैसे इसको लेना है। तो गाइस इस वीडियो को आप एंड तक देखना ताकि आप सारे इसके कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाए। तो गाइस जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेट्स रोल।
तो गाइस बेसिक कंसेप्ट है कि आपको बॉल में स्पिन जनरेट करना है, वो कैसे होगा आपके पैर का जो मूवमेंट है उससे। अब आपका पैर का मूवमेंट कैसे होगा इस वीडियो में आप देख लीजिए। आपका जो पैर है वो जब बॉल के कॉन्टैक्ट में आएगा वो हल्का सा एंकल हल्का सा घूमेगा और वो बाहर की तरफ जाएगा।
आप मेरे पैर की पोजीशन देखो, साइड में है वो पैर, देखो आप साइड में आ रहा है मेरा पैर, और इसका जो मूवमेंट है, फ्लो है, वो देखना ऐसे जाएगा, कुछ इस तरीके से ये फ्लो जाएगा पैर का, आप देख लो।
आपको ध्यान रखना है कि आपको जो swing है वो ऐसे होगा, आप देख लीजिए बाहर की तरफ swing होगा, जितना swing आपका बाहर को होगा उतना ही बॉल आपका मूव करेगा गाइस, ये बात आपको नोटिस करनी पड़ेगी।
तो गाइस अब इस फ्रंट एंगल से आप देख लो, इस शॉट में इनर कर्व और आउटर कर्व और नॉर्मल शूट में क्या फर्क है। जब आप नॉर्मल शूट लेते हो तो आपका पैर ऐसे आता है, ठीक है, और जब आप आउटर लेते हो तो ऐसे आता है, और जब आप कर्व करते हो इनर में तो आपका पैर ऐसे आता है। ये मूवमेंट आपकी एक जो आपकी स्पिन है, जो कर्व है, जो मूवमेंट है उसको डिसाइड करेगी।
तो जब आपको शॉट लेना है आपको कुछ इस तरीके से लेना है, मैं आपको सैंपल दिखा देता हूँ। कुछ इस तरीके से ये कंसेप्ट काम करेगा, जो मूवमेंट है ऐसे आएगी। अब मैं बताता हूँ पावर और हाइट कैसे मिलेगी, इस फोटो को आप ध्यान से देखें।
तो गाइस इस फोटो में आप देखो जो मेरे दोनों पैरों में गैप है, यानी कि मेरा पैर का swing है कितना लंबा है, यानी कि एलिवेशन मुझे मिल जाएगा। और पावर के लिए
आपको पैर को बहुत तेज घुमाना है। इस स्लो मोशन वीडियो को देख लो, स्लो मोशन 0.25x में भी पैर की स्पीड आप देख लीजिए। अब इसमें प्लेयर एक गलती और करते हैं, जब भी वो शॉट लेते हैं कर्व के चक्कर में पावर या फिर एयर नहीं दे पाते। तो उसके लिए आपको क्या करना है, बॉल को आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आप बॉल को बेस पे हिट करें और आपका पैर टाइट होना चाहिए और आपका एलिवेशन यानी कि पैर पीछे से आना चाहिए।
आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो और इस वीडियो से आप जरूर कुछ ना कुछ सीखेंगे। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना, कमेंट्स में जरूर बताना वीडियो कैसा लगा हो। और आज की वीडियो में इतना ही गाइस, पीस आउट।